हेलो फ्रेंट्स मैं वनत्कुर मोर्या और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किया आप रेली मी GT60 में contact में number को कैसे save करेंगे जैसे friends आपको किसी भी number को अपने phone में save करना है तो friends आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हम किस तरीके से किसी भी number को अपने contact में कैसे save कर सकते हैं उसके लिए आपको इस वीडियो को पूल आइकेंट से रिर कीजिगा, चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं, जैसे यहाँ पे आपको किसी भी नमर को अपने फोन की कॉंटक्ट में सेव करना है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले कॉल पैट पे क्लिक करना है, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डैल पैट पे क्लिक करना है, और यहाँ पे फ्रेंट्स आपको उस नमर को एंटर करना है, जिस नमर को आप अपने फोन के कॉंटक्ट में save करना चाहते हैं, so friends यहां मैं उस number को enter कर दिता हूँ, जैसे friends यहां मैंने उस number को enter कर दिया है, enter करने के बाद यहां पर friends आपको फर्स्ट option, create a new contact पर click करना है, इस पर click करने के बाद यहां पर friends आप देख रहे हैं, चाहता हूँ, तो मैं device पर click करता हूँ, इस पर click करने के बाद यहां पर आपको उसका first name enter कर दिना है, so friends यहां मैं first name enter कर दिता हूँ, enter करने के बाद यहां पर आपको right side में उपर save पर click करना है, so friends मैं इस पर click कर दिता हूँ, इस पर click करते ही, वो नमबर मेरा contact में save हो गया So friends इस तरीके से आप Realme GT60 में किसी भी नमबर को अपने phone के contact में save कर सकते हैं बहुती अच्छी इडन सेटिंग थी इस वीडियो के लिए एक like बनता है और आप कोई वीडियो कैसा लगा आप हमें comment करके बता सकते हैं और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का तब तक के लिए बेटटा थैंक्यू